Hashtag happy रंग रंग रंगीन हैश टैग हैप्पी रंगीन Navratri day5look मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो hello everyone, this is style with Sahiba. तो कैसे हो आप सब लोग? I hope कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं जो आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ वो होने वाला है नवरात्रि का फिफ्थ डे लुक, यानी कि ब्लू कलर का जो मेकअप होने वाला है वो होने वाला है Day5look में। बहुत ज़्यादा ईजी एंड सिंपल होने वाला है लुक। साथ ही में ना एक और ट्विस्ट है कि मैं सिंपल सा और ईजी सा ना एक hairstyle भी शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ में, जो कि काफ़ी ज़्यादा वियरेबल होगा। बिल्कुल भी इसमें झंझटबाजी आपको नहीं करनी पड़ेगी, मेहनत भी ज़्यादा नहीं लगेगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सिर्फ थोड़ा सा काम करना है कि वीडियो को एंड तक देखना है और एंड तक देखने के बाद कमेंट करके जरूर बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगती है। चलिए फाइनली स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। अगर मेरे चैनल पे आप न्यू आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe भी कर देना, जो कि बिल्कुल फ्री है गाइस, Subscribe करना Style with Sahiba. और चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
हाँ जी गाइस, तो यहाँ पे सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना मेकअप, जो कि हम स्किन प्रेप से स्टार्ट करेंगे। तो फर्स्ट मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एलो जेल का, then उसके बाद यहाँ पे प्राइमर जो है निकल नहीं रहा था वो, और उसके बाद यहाँ पे मैं प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, एमिन का प्राइमर है ये, और काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग लास्टिंग है, सिलिकॉन बेस्ड है। और यहाँ पे मुझे छींक आने वाली थी बट I नहीं, और मुझे बहुत गुस्सा आया। <laughs> उसके बाद यहाँ पे मैं कोई भी फाउंडेशन का यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे सीसी क्रीम का, और मेरा शेड है इसमें बेज, और काफ़ी अच्छा शेड है। और अभी आपको ये डार्क दिख रहा होगा, और मैं ब्रशेज़ की हेल्प से अच्छे से इसको ब्लेंड कर रही हूँ, और लेकिन कुछ टाइम में ना ये अपनी स्किन में सेटल डाउन हो जाता है, मीन्स ये ऑक्सीडाइज़ होता है थोड़ा बहुत क्रीम जो है वो। उसके बाद फाउंडेशन तो यूज़ किया नहीं है हमने, लेकिन हम कंसीलर का ज़रूर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं मेबेलिन फिट मी का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, मीडियम शेड है मेरा। उसके बाद यहाँ पे मैं एक ब्रश की हेल्प से उसको अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी, ताकि मेरे जो भी डार्क सर्कल्स वगैरह हैं वो सारे हाइड हो जाएँ। उसके बाद यहाँ पे हम लूज़ पाउडर की हेल्प से करेंगे क्या, बेकिंग। और यहाँ पे थोड़ा स्टाइल तो मारना होता ही है ना, राइट। <laughs> यहाँ पे मैं बेकिंग करूँगी तो ज़्यादा नहीं करूँगी, नॉर्मल करना है, दो से तीन मिनट तक रखना है आपको इसको, पाउडर को, लूज़ पाउडर को। मैंने जो यूज़ किया है वो ब्लू हेवन का लूज़ पाउडर था। Then उसके बाद थोड़ा सा मस्ती करना भी ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने अपने आईब्रो को फिल कर लिया है। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना आई मेकअप। और लेकिन आई मेकअप के बाद में ना मैंने ये भी सोचा है कि मुझे पहले क्या करना चाहिए था, पहले मुझे लूज़ पाउडर को हटाना चाहिए था, राइट। अब जो भी है आपके सामने ही है, मैं कोई भी ऐसा बिल्कुल क्या कहते हैं ऐसे दिखाना नहीं चाहती ऊपर ऊपर से, राइट। लेकिन यहाँ पे मैं कोई नहीं स्टार्ट करी थी अपना आई मेकअप। और मैं ये ब्लू डे मेकअप है, यानी कि Day5 है, तो फिर यहाँ पे मैंने ब्लू एज अ लाइनर लगाया है, ब्लू काजल को, जो कि एन वाई बे की काजल आती हैं, काफ़ी अच्छी है। मतलब काजल पेंसिल जो भी आप बोलो वो बोल सकते हो, एज अ आईलाइनर भी आप ड्रॉ कर सकते हो। मैं थोड़ा क्लोजअप में आपको दिखा देती हूँ, कुछ इस तरीके से आप जो है ड्रॉ कर सकते हो। और मैंने जो ब्राउन शेड लिया था वो एज अ ट्रांजिशन शेड लिया था, पैलेट में से एज ए फार पैलेट का यूज़ किया था। Then ये एक आईलाइनर के जैसे ही मैंने ड्रॉ किया है, आप कोई भी ब्लू कलर का कोई भी आईलाइनर भी लगा सकते हो। Then lower lash line पे मैंने सेम ब्राउन शेड लगाया था।
उसके बाद यहाँ पे मैंने लैशेज़ को कर्ल किया था, कर्ल कर लिया है। और उसके बाद मैंने मस्कारा अप्लाई किया है जो कि मेबलिन का मस्कारा है। देन उसके बाद यहाँ हम स्टार्ट करेंगे अपना ब्लश लगाना। मतलब थोड़ा ब्लश लगा के ना चेहरा खिलखिल जाता है, राइट। उसके बाद ये थोड़ा ज़्यादा हो गया था तो आपको क्या करना होता है, एक हैक है ये कि आपका जो फाउंडेशन ब्रश था ना, या जो भी क्रीम ब्रश आपका था जो आपने लगाया था, उससे ही आपको डबल से लगा देना है। जो भी आपका जो होगा ना वो बैलेंस हो जाएगा, ज़्यादा एक्सेस हो जाता है तो ऐसा कुछ ब्लशेज़ वगैरह हो जाते हैं मैक्सिमम। उसके बाद यहाँ पे हाईलाइटर का यूज़ करना है, आप देख सकते हो कितना अच्छा ग्लो प्रोवाइड करता है यार, ये बहुत अच्छा। कौन सा हो सकता है ये पैलेट बताओ, ये हो सकता है हाइलाइटर है वेट एंड वाइल्ड का, हो सकता नहीं है। और अपने भी जो भी हाईलाइटिंग पॉइंट है सबको आपको हाईलाइट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लिपस्टिक लगा लेनी है। मैंने यहाँ पे यूज़ की है शाही स्टाइल की लिपस्टिक द makeup story से, एंड मैं आपको थोड़ा क्लोजअप दिखा देती हूँ। कुछ इस तरीके का लुक जो है टर्न आउट होके आया है, काफ़ी अच्छा और सिंपल लुक है, बहुत ही ज़्यादा और वियरेबल लुक है। उसके बाद थोड़ा देख सकते हो आप बहुत अच्छे से आपका जो है शाइनी लुक जो है ये लगेगा। और hairstyle का भी मैंने बोला है तो hairstyle तो करना बनता ही है ना, लेकिन वो भी ईजी एंड सिंपल होना चाहिए ताकि आप कैरी भी कर सको ईजिली। तो यहाँ पर आपको थोड़े थोड़े फ्लेक्स निकाल देने हैं आगे से, और उसके बाद आपको हाफ हेयर्स लेने हैं आगे के पोर्शन के, कुछ इतने हेयर्स आपको लेने हैं और उस पर पोनी टेल बना लेनी है, यानी कि हाफ पोनी टेल आपको जो है बनानी है। कोई भी आप रबर बैंड लगा सकते हो जो आपका दिल करे, कोई भी मतलब कोई भी। उसके बाद आपको थोड़ा ऊपर की और बनानी है, ये बिल्कुल नीचे लेके नहीं बनानी है, थोड़े से बाल आप आगे कर लेना। उसके बाद यहाँ पे जो भी है थोड़े से ऊपर हम सेक्शन कर देंगे ताकि हमारा जो ये पफ टाइप है थोड़ा उठा उठा लगे, तो हमारा लुक जो है काफ़ी अच्छा है, चंपू जैसा हम ना लगे। और ये है हमारा फाइनल लुक गाइज़। और ऐसे कुछ इस तरीके का लुक जो है ये टर्न आउट होके आया है, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। मैंने यहाँ पे हुप्स वियर किए हैं और ये हमारा फाइनल लुक है। आप hairstyle भी देख सकते हो। अगर आपको ये पसंद आए तो आपको पता ही आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना और आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये Day5 Navratri look कैसा लगा है, rangeenavratri हैशटैग ज़रूर बताना।
राइट गाइस, तो कैसा लगा आपको ये makeup look मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। और हाँ, आपको ये makeup look पसंद आया है, इजी लगा है, और hairstyle भी बहुत इजी रखा था मैंने, और बहुत ज़्यादा हैवी makeup तो कोई नहीं करता नवरात्रि पे, तो बहुत ज़्यादा सिंपल ईजी makeup था ये। और आपको कैसा लगा है आप भी मुझे एक बार ज़रूर बता देना, मैं बार बार बोल रही हूँ तो एक बार बता ही देना। और बताने के बाद वीडियो को लाइक भी कर देना, साथ में चैनल को भी Subscribe कर देना Style with Sahiba, जो कि बिल्कुल फ्री है गाइज। पास ही में एक बेल आइकन भी होगा ना, उसको भी हिट कर देना ताकि नेक्स्ट जो भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, happy Navratri to all, thanks for watching guys, bye bye.